हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। मैं खुशबू अपने चैनल GharKaZaika WithKhushbu में आपका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके साथ पास्ता पिज़्ज़ा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मैं ऐसे जगह से बिलोंग करती हूँ जहाँ एक भी पिज़्ज़ा शॉप नहीं है, तो मैंने एक दिन अपने घर पर पास्ता पिज़्ज़ा बनाया, वो भी तवे पे, जो कि बहुत ही लजीज और टेस्टी बना। सो गाइस, मैं आज आपके साथ वही रेसिपी शेयर कर रही हूँ, तो आप मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और चलिए बनाते हैं पास्ता पिज़्ज़ा। इसके लिए सबसे पहले हम पिज़्ज़ा बेस तैयार करेंगे। तो हम एक कप मैदा लेंगे। यहाँ पर आप गेहूं के आटे का भी यूज कर सकते हो। अब हम चौथाई कप सूजी लेंगे। सूजी यहाँ पे नेसेसरी है। अब दोनों को मिक्स करेंगे। अब हम एक चम्मच बेकिंग सोडा, चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर लेंगे और आधा चम्मच शुगर लेंगे और टेस्ट के अनुसार नमक। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेंगे। अब हम एक कप कर्ड ऐड करेंगे और उसे मिक्स करेंगे। अगर आपको पानी की ज़रूरत पड़े तो आप वार्म वाटर ही लेना। अब हम उस पर ऑयल लगाकर थोड़ा सा और मसलेंगे। अब हम इसमें ऑयल लगाकर दो तीन घंटे का रेस्ट देंगे, जब तक इसमें बेकिंग पाउडर अपना काम करेगा। अब हम सॉस बना लेते हैं। उसके लिए एक टेबल स्पून ऑयल लेंगे, उसमें रेड चिल्ली ऐड करेंगे, हरी ग्रीन चिली, गार्लिक, जिंगर ऐड कर कर सौते करेंगे। फिर हम उसमें ऑनियन ऐड करेंगे और सौते करेंगे। फिर हम इसमें टोमेटो ऐड करेंगे।
इसे जल्दी पकाने के लिए इस पर नमक ऐड करेंगे और एक दो मिनट कुक करेंगे। फिर हम इसमें कलर के लिए कश्मीरी रेड मिर्च ऐड करेंगे और हम इसमें टोमेटो केचप ऐड करेंगे और एक दो मिनट कुक करेंगे।
फिर हम इसे ठंडा होने पे जार में थोड़ा दरदरा पीस लेंगे। और अगर आपको थोड़ा ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप इसमें एक दो रेड चिली ऐड कर देना, वरना अवॉइड कर देना। मेरे घर में तो पटाखेदार पसंद है। देखिए थोड़ा सॉस दरदरा रहेगा और आप इसे हम साइड में रख देते हैं। अब हम वेजिटेबल की तैयारी करते हैं। इसके लिए एक चम्मच ऑयल लेंगे। ऑयल जब गर्म हो जाए तो उसमें प्याज ऐड करेंगे, कैप्सिकम ऐड करेंगे और इसे सौते करेंगे। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और सौते करेंगे एक दो मिनट। चूँकि हम पास्ता पिज़्ज़ा बना रहे हैं, इसके लिए हमने एक कप पास्ता लिया है, उसे गर्म पानी पे बॉईल कर लिया है और ठंडे पानी से धो दिया है। अगर आपको इसकी रेसिपी देखनी है तो आई बटन पे क्लिक करना। एक दो मिनट सौते करेंगे और इसे हम साइड में रख देंगे। आफ्टर टू थ्री आवर डो पे थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और एक दो मिनट मसलेंगे। आपको जिस साइज़ की पिज़्ज़ा चाहिए आप उस साइज़ के शेप में लोई कट कर लेना और बेलन की सहायता से बेल लीजिएगा। आप चाहो तो थोड़ा सा सूखा मैदा भी यूज कर सकते हो। मैं थोड़ा बड़ा पिज़्ज़ा बना रही थी तो मेरा चकला थोड़ा छोटा हो गया, इसलिए मैं एक थाली ली हूँ, उसके पलट कर उस पर मैं बेल ली हूँ। अब एक फॉक की सहायता से उस पर छेद कर दीजिएगा ताकि आपकी पिज़्ज़ा फूले ना। चूँकि मैं आपको तवा पिज़्ज़ा बता रही हूँ, इसीलिए एक तवा लेंगे, उसे पे ऑयल लगाकर उसे गर्म करेंगे और पिज़्ज़ा बेस को सेकेंगे। पिज़्ज़ा बेस को एक साइड ही सेकिएगा, वो भी लो फ्लेम पे। देखिए मेरा पिज़्ज़ा बेस कितनी अच्छी तरह से सेका है। अब हम जिस तरफ से सेका हुआ है उस तरफ हम पिज़्ज़ा सॉस ऐड करेंगे। पिज़्ज़ा सॉस को हम चारों तरफ फैलाएंगे।
फिर हम इस पर चीज़ कद्दूकस करेंगे। अगर आपके पास चीज़ नहीं है तो आप वाइट सॉस का भी यूज कर सकते हो। और अगर आपको वाइट सॉस की रेसिपी देखनी है तो आई बटन पर क्लिक करना। हम उस पर पास्ता और वेजिटेबल ऐड करेंगे। फिर हम चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और ऊपर से थोड़ा सा और चीज़ कद्दूकस कर लेंगे।
चूँकि हम तवा पिज़्ज़ा बना रहे हैं सो हम एक तवा लेंगे, उस पर ऑयल लगाएंगे। ऑयल जब गर्म हो जाए तो हम उस पर पिज़्ज़ा रख देंगे। पिज़्ज़ा को एक दो मिनट लो फ्लेम पर कुक करेंगे। फिर हम एक और एक्स्ट्रा तवा लेंगे और उसके नीचे रख देंगे और 10-15 मिनट के लिए कुक करेंगे। फ्लेम को हमेशा लो ही रख रखिएगा। 10-15 मिनट हो गया है। अब हम चेक करते हैं कि हमारा पिज़्ज़ा रेडी हुआ है कि नहीं। इसके लिए एक नाइफ़ लेंगे और पिज़्ज़ा बेस पे उसे लगाएंगे। जब नाइफ़ में उसका चिपचिपापन ना आए तो हमारा पिज़्ज़ा रेडी है और हम एक से एक बर्तन में निकाल लेंगे। लुक देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको पिज़्ज़ा दिखाती हूँ। ये कितनी अच्छी तरह से मेल्ट हुआ है। लग रहा है ना जैसे कि ये ओवन में बना है। और हाँ, ये जितना देखने में सुंदर लग रहा है उससे ज़्यादा ये खाने में टेस्टी लगेगा। तो एक बार अपने इसे अपने घर में इसे अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने फैमिली के लिए एक बार इसे अपने घर में ज़रूर बनाइएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि ये कैसा बना है। अब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ पीछे का हिस्सा किस तरह से कुक हुआ है। देखिए पीछे का हिस्सा भी अच्छी तरह से कुक हुआ है।
अगर आपको पिज़्ज़ा की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ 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 इसे एक लाइक करना और कमेंट करके बताना कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है। और हाँ, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है कनौजिया खुशबू 123। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, thank you for watching, take care and नमस्कार।